हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में ellipse by concentric circle method ये टॉपिक का थर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन में लिखा है the foci of an ellipse are 90 mm apart, the minor axis is 70 mm long, determine the length of major axis and draw the ellipse by concentric circle और टू सर्कल मेथड। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के दोनों प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन में क्या डाटा दिया है वो हम पहले चेक करेंगे, देन आफ्टर इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। देखो क्वेश्चन में यहाँ पे, आ, मेजर एक्सिस का लेंथ दिया हुआ नहीं है, क्वेश्चन में यहाँ पे माइनर एक्सिस का लेंथ दिया है और डिस्टेंस बिटवीन फोसाई दिया है। वो डिस्टेंस बिटवीन फोसाई और माइनर एक्सिस का यूज करके हमें मेजर एक्सिस पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा, देन आफ्टर हम यहां पे ellipse ड्रॉ करेंगे। और ellipse ड्रॉ करने के लिए यहां पे क्वेश्चन में ही दिया है कि draw the solution by concentric circle method. तो चलो अब यहां पे हम ये ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले जो है आपको थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं कि डिस्टेंस बिटवीन फोसाई अगर दिया है तो किस तरह से हो सकता है। देखो जनरली आपको पता है कि ellipse ड्रॉ करने के लिए आपको पहले मेजर एक्सिस ड्रॉ करना होता है और माइनर एक्सिस ड्रॉ करना होता है, और ये जनरली जो है ये परपेंडिकुलर टू ईच अदर होते हैं। हम इसको नाम देंगे दैट इज ए बी, और ये, अ, जो, अ, माइनर एक्सिस है वो रहेगा सी डी, और ये मेजर एक्सिस पे आपको फोसाई मार्क करना होता है, ठीक है। तो ए के तरफ इधर एक रहेगा फो-, अ, अ, फोसाई और इधर एक रहेगा, ठीक है। तो ये जो रहेगा ये है एफ वन और इधर जो रहेगा वो रहेगा एफ टू, ठीक है। ये जो एफ वन एफ टू है दे आर द फोसाई जो कि ellipse के सेंटर होते हैं, ठीक है। तो जनरली कोई प्रॉब्लम में मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस का लेंथ दिया होता है और उसका यूज करके आप आसानी से ellipse ड्रॉ कर लेते हैं। लेकिन यहां पे स्पेशली क्या है, यहां पे ए से लेके बी तक का जो मे-, अ, जो मेजर एक्सिस का लेंथ है वो नहीं दिया है, यहां पे एफ वन से लेके एफ टू तक का लेंथ दिया है और वो दिया है 90 mm, और जो माइनर एक्सिस है सी डी वो तो यहां पे दिया है 70 mm, ठीक है। तो इसका मतलब ये देखो, ये ए को हम यहां से निकाल देंगे, देखो यहां से लेके, और ये बी को भी हम यहां से निकाल देंगे, ये को यहां से लेके यहां तक का लेंथ दिया है, एफ वन से लेके एफ टू तक का लेंथ क्वेश्चन में दिया है दैट इज 90 mm डिस्टेंस बिटवीन फोसाई और माइनर एक्सिस। और अब हमें इसी का यूज करके बस क्या करना है, ellipse ड्रॉ करना है। लेकिन उसके लिए जैसा हमने कहा पहले मेजर एक्सिस फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो चलो अब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये हमने 90 mm का लाइन यहां पे ड्रॉ कर लिया है। इसका मतलब जो क्वेश्चन में दिया है, अ, यहाँ पे डिस्टेंस बिटवीन फोसाई वो हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। हम इसको नेमिंग दे देंगे एज एफ वन एफ टू। और अब हमें यहाँ पे माइनर एक्सिस ड्रॉ करना है। तो जैसा हमने इसके पहले कहा था कि major axis minor axis generally perpendicular to each other होता है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो ना-, ये जो 90 mm है इसका मिड पॉइंट यहां पे ले लेंगे, क्योंकि अब हमें यहां पे माइनर एक्सिस परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है सेंट्रली। तो हम क्या करेंगे, ये 90 mm का mid point that is 45 mm पे ये हमने ले लिए।
और अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे परपेंडिकुलर, अ, एंगल लेंगे और इसके लिए आपको प्रोटेक्टर का यूज करना है। तो प्रोटेक्टर हम यहाँ पे रखेंगे और ये देखिए ये हमने परपेंडिकुलर एंगल ले लिए और ये एंगल पे आपको क्या करना है, यहाँ पे माइनर एक्सिस शो करना है। माइनर एक्सिस का लेंथ क्या है, तो माइनर एक्सिस का लेंथ दिया है क्वेश्चन में, दैट इज 70 एम एम। तो 70 का हाफ ऊपर ड्रॉ करना है, हाफ नीचे, यानी 35 एम एम ऊपर और 35 एम एम नीचे। तो ये देखिए हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, जस्ट अ मिनट। तो ये देखिए ये बन गया माइनर एक्सिस। एक बार चेक कर लेंगे ये लेंथ बिल्कुल सही है कि नहीं, हाफ लेंथ होना चाहिए ऊपर नीचे। तो ये हमने जहां तक ठीक बनाया है और ये माइनर एक्सिस को हम नेमिंग देंगे, हम इसको कहेंगे सी एंड डी नीचे, ठीक है। और ये सेंटर रहेगा यहाँ पे ओ, ठीक है। जो हमने यहाँ पे बताया है वो हमने वहां पे ड्रॉ कर लिए हैं। और अब हमें यहाँ पे मेजर एक्सिस फाइंड आउट करना है। जैसा हमने कहा बिना मेजर एक्सिस के आप ellipse ड्रॉ कर नहीं पाओगे। तो मे-, अ, यहाँ पे मे-, मेजर एक्सिस फाइंड आउट करने के लिए क्या करो, सबसे पहले जो फोसाई के जो एंड्स है उसको राइट और लेफ्ट साइड में एक्सटेंड करो, क्योंकि ये तो कंफर्म है कि ये फोसाई के पॉइंट्स है, तो इसके इधर एक पॉइंट आएगा मेजर एक्सिस का, इधर एक पॉइंट आएगा और उधर एक पॉइंट आएगा। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा इधर एक्सटेंड कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमने यहाँ पे इसको फिलहाल फेंट, अ, ये हमने फेंट ड्रॉ किया है। तो ये देखिए हम इसको भी इधर एक्सटेंड कर लेते हैं, इधर एक पॉइंट आएगा मेजर एक्सिस का। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको कंपास ले लेना है और कंपास का यूज करके यहाँ पे मेजर एक्सिस फाइंड आउट करना है। तो कंपास का यूज किस तरह से करना है, देखो ये हम कंपास ले लिए हैं। आपको क्या करना है, कंपास में यहाँ पे सी से लेके F1 तक का लेंथ ले, ले लेना है। सी से F1 बोलो या सी से F2 बोलो, एक ही बात है। तो ये हमने कंपास में देखो सी से लेके F1 तक का लेंथ ये हमने ले लिए, ठीक है। ये देखो सी से F1 तक का लेंथ है। और अब आपको क्या करना है, कंपास का सेंटर O पे र-, अ, रखना है। इधर जो लाइन गई है F2 के बाद में उधर आपको कट करना है। ये देखो F2 के बाद में हम इधर कट करेंगे, इधर आपको एक पॉइंट मिला और कंपास का सेंटर फिर से यहाँ पे O पे रखो और लेफ्ट साइड में F1 के बाद में भी इधर यहाँ पे कट करो। तो ये फाइनली हमें यहाँ पे मेजर एक्सिस के पॉइंट्स मिल चुके हैं। हम इसको यहाँ पे नेमिंग दे देंगे और ये लाइंस जो है वो यहाँ तक जो हमने फेंट बनाए थे यहाँ तक, तो ये अब हम इसको डार्क कर लेंगे, ये हमने ये बना देंगे और इसको नेमिंग दे देंगे दैट इज ए बी। तो ये हमें फाइनली यहाँ पे, आ, आ, मेजर एक्सिस मिल चुका है। उधर का एंड बी तो इधर का एंड ए, ये देखिए, ओके। और अब आपको मेजर एक्सिस मिल गया, माइनर एक्सिस आपको ऑलरेडी, अ, यहाँ पे दिया हुआ था। अब ये जो F1 F2 है इसका काम हो गया। अब ये F1 F2 का यहाँ पे कोई भी काम नहीं है, क्योंकि वैसे भी जो हमें ellipse ड्रॉ करना है वो CONCENTRIC CIRCLE से ड्रॉ करना है। यहाँ पे arc of circle method का यूज नहीं करना है, क्योंकि आपको पता है कि arc of circle method का अगर आप यूज करेंगे तो ही ये F1 F2 काम में आता है, नहीं तो बाकी दूसरे कोई भी मे-, अ, जो मे-, अ, मेथड होते हैं कहीं पे भी F1 F2 यूजफुल नहीं है। तो अभी फिलहाल हमें CONCENTRIC CIRCLE METHOD का यूज करना है। तो चलो CONCENTRIC CIRCLE METHOD से अब हम आगे कंटिन्यू करेंगे। क्या होता है CONCENTRIC CIRCLE METHOD में, आपको क्या करना है, आ, देखो क्वेश्चन में क्या लिखा था, CONCENTRIC CIRCLE METHOD और टू सर्कल मेथड, ठीक है, इसको टू सर्कल मेथड भी कहते हैं। तो आपको क्या करना है, मेजर एक्सिस का हाफ लेंथ कंपास में ले लेना है। तो ये मेजर एक्सिस का हाफ लेंथ यानी ए से लेके ओ तक का लेंथ कंपास में ले लेना है। ये देखो, ये हमने ले लिए, ए ओ का लेंथ कंपास में ले लिए। कंपास का सेंटर ओ पे आएगा और यहाँ पे क्या करना है, एक आपको सर्कल ड्रॉ करना है। तो ये देखो कंपास का सेंटर ओ पे रखे और पहले हम सर्कल बना लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमने मेजर एक्सिस का यहाँ पे हाफ लेंथ कंपास में लिए थे और ये सर्कल बना लिए, ठीक है। और अब बिल्कुल इसी तरह से जो माइनर एक्सिस है, माइनर एक्सिस का हाफ लेंथ कंपास में ले लेंगे, यानी सी से लेके ओ का लेंथ आप कंपास में लेंगे, कंपास का सेंटर फिर से ओ पे रख लेंगे और माइनर एक्सिस का भी सर्कल बना लेंगे। तो, तो ये देखिए, ये हमने माइनर एक्सिस का सर्कल भी बना लिए। और अब आपको इसके बाद क्या करना है, दोनों सर्कल को 12 12 पार्ट में डिवाइड करना है, ठीक है। दोनों सर्कल को अगर आपको 12 पार्ट में डिवाइड करना है तो सबसे पहले एक काम करेंगे, ये जो माइनर एक्सिस है इसको ऊपर और नीचे हम यहाँ पे थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं ताकि ऊपर का सर्कल जो है वो डिवाइड हो जाए। 12 पार्ट में डिवाइड करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहे तो कंपास का यूज करो या आप चाहे तो यहाँ पे प्रोटेक्टर का यूज करो और आसानी से डिवाइड करो। अगर आपको प्रोटेक्टर का यूज करना है तो क्या करो, 30 30 डिग्री के एंगल्स लो, मतलब 30, 60, 120, 150, 180, ऊपर भी और नीचे भी, ठीक है। एक कोई भी एक साइड में लिए तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखो, ये हमने प्रोटेक्टर ले लिए, सेंटर पे रखे और यहाँ पे हम एंगल्स लेंगे। तो ये पहला एंगल ये 30 पे, फिर 60 पे, फिर 90 पे, फिर 120 पे और 150 पे, इस तरह से ये देखिए ऊपर हमने एंगल ले लिए। बस आपको क्या करना है, ये सभी पार्ट्स को सेंटर से पास होते हुए आपको यहाँ पे ज्वाइन करना है और ये बिल्कुल आपको आर पार करना है, ऊपर से नीचे तक ऐसा। तो चलो ये हम यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए फाइनली दोनों सर्कल को हमने 12 12 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। और अब आपको यहाँ पे यहाँ पे नेमिंग देना है। तो देखो बाहर के सर्कल में नेमिंग देंगे, ये फर्स्ट पार्ट, देन ये सेकंड पार्ट। उसी तरह से जो छोटा सर्कल है उसमें भी हम यहाँ पे नेमिंग दे देंगे, ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट। तो ये देखिए फाइनली हमने दोनों सर्कल को यहाँ पे नेमिंग दे दिए हैं। अब आपको क्या करना है, ये देखो बाहर के सर्कल का वन और अंदर के सर्कल का वन, दोनों वन वन को ज्वाइन करना है। किस तरह से यहाँ पे ज्वाइन करेंगे वो समझ लो, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहीं पे गलती करते हैं। आपको क्या करना है, ऊपर के सर्कल के वन से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना है और अंदर के सर्कल के वन से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है और दोनों कहां पे इंटरसेक्ट हो रहे वो चेक करना है। और ये आपको फेंट पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है। ये देखिए इस तरह से यहां पे भी हम टू में भी वैसे ही करेंगे, या टू से अंदर के जो सर्कल है वहां से टू से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, बाहर के सर्कल के टू से वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, दोनों एक जगह क्रॉस हो जाएंगे। बिल्कुल उसी तरह से ये फोर ये देखो, ये फोर से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो और ये फोर से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, दोनों एक जगह इंटरसेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और फिर इसके फाइव के साथ भी वैसे ही सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन सब के साथ आपको वही करना है। तो ये देखिए ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से आपको सभी के सभी क्रॉस सेक्शन पॉइंट यहाँ पे मिल, आ, मिल जाएंगे। ये देखो ये वन और वन दोनों यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, इसको आ, मार्क करो। टू और टू यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, मार्क करो। आ, ठीक है, ये फोर और फोर यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, ये फाइव और फाइव यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है। इस तरह से आपको ये सभी पॉइंट्स को मार्क करना है, क्योंकि ये अब सभी पॉइंट से पास होते हुए यहाँ पे ellipse ड्रॉ करना है। तो चलो ये हमने सभी पॉइंट्स को मार्क कर लिया है और अब ये सभी को ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने से आपको एक परफेक्ट ellipse यहाँ पे मिल जाएगा। लेकिन ये ज्वाइन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इसको फ्री हैंड ज्वाइन करो या तो आप फ्रेंच कर्व का यूज करो। फ्रेंच कर्व का यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा और स्मूथ कर्व आएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे हमारे पास इतना बड़ा फ्रेंच कर्व नहीं है, क्योंकि इतने बड़े बोर्ड के लिए फ्रेंच कर्व आ, आता नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम इसको फिलहाल फ्री हैंड ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए फाइनली हमने सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए यहाँ पे एक ellipse कर्व ड्रॉ कर लिया है। ये बहुत अच्छा नहीं बना है क्योंकि ये हमने फ्री हैंड ज्वाइन किया है, इसलिए थोड़ा सा कम ज्यादा ये हुआ है। ठीक है, लेकिन जब आप इसको ड्राइंग बुक में फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करोगे ना तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही स्मूथ कर्व आएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स थे सभी को हमने नेमिंग दे दिया है। यहाँ पी वन, पी टू, इधर P three, P four, P five, P six, P seven and P eight. यहाँ पे ए बी सी डी से पास हो रहा है, ये ऑलरेडी यहाँ पॉइंट्स थे इसलिए हमने यहाँ पे जो नेमिंग नहीं दिए। ठीक है, तो फाइनली जो क्वेश्चन दिया था उसके अकॉर्डिंग ये उसका पूरा सॉल्यूशन बनेगा। इस तरह का प्रॉब्लम अगर एग्जाम में आए तो आपको बिल्कुल यही परफेक्ट एग्जाम में ड्रॉ करना है। उम्मीद करता है कि ये पूरा सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये आपको अपनी ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। और ड्रॉ करते समय एक बात का ध्यान रखो कि मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है, ठीक है, टू एच नंबर के पेंसिल से, और जो ellipse है वो आपको डार्कली ड्रॉ करना है और फ्रेंच कर्व से ये आपको एच नंबर के पेंसिल से डार्क करना है। बाकी रिमेनिंग यहाँ पे जो भी वर्क है जो हमने रेड कलर के पेन से ड्रॉ किया है वो आपको फेंट पेंसिल से ड्रॉ करना है, फोर एच नंबर का पेंसिल यूज करना है। ठीक है, तो फाइनली आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। ये था आज का ellipse by concentric circle method का प्रॉब्लम नंबर थ्री। इसके पहले के जो दोनों प्रॉब्लम्स हमने लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.